है स्वानमस्ति दोस्तों तो मैं मितुल मेता फुल टाम स्टॉक मार्केट ट्रेडर इंवेस्टर मेंटॉर और कोच आज के इस बितुलमेता स् त्री पी में आप सभी का हादिक स्वागत करता हूं आज ऐसे व्यक्ति की कहानी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ अंडर ग्रैड्यूएट को एक्टी लेकिन आज भारत की सबसे दरेट एक्टी में जिनका नाम है और 2017 के फॉर्ब्स के रिपोर्ट के अदुसार जिसका नेट वर्थ जो है वो है पचास हजार करोर रुपए जिन्नों ने आपको और हमारे जीवन में वेल्ट क्रियेशन का एक इतना बहतरी उदारन पेश किया और वो केस्टी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ तो इस वी की शुरुवात करते हैं लेकिन उसके पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे ऐसे बहुत सारे और केस्टडी जहां पर करोड़ों रुपए कमाने के मौके अपने पैसे को मल्टिप्लाइ के तौर बेंड़ एक टाइम टेस्टेट फॉर्मला और एक विशनरी परसन यहां पर क्या करते हैं कि वह शुडवात में वह आपके जैसे और मेरे जैसे एक ट्रेडर और पार्ट टाइम इंवेस्टर हुआ करते थे लेकिन उनके जीवन में एक समय आया जब उनको यह लग पैसे बढ़ाए जाएं और इसलिए वह कुछ सालों तरकुछ समय के लिए वह बारत देश से रिकल के वह अमेरिका युनाइटिट स्टेट्स वहां पर चले एंड वहां पर उन्होंने बहुत ही इन डीटेल के स्टडी एक कंपनी का किया जिसका नाम है वालमार्ट पूरे एक विश्व की सबसे बड़ी रिटेल चीन आउड़नेट कंपनी बहुत ही सफल कंपनी बहुत ही अच्छा इतियास और जो कंपनी बहुत ही अच्छा बिजनस करती है उनका के स्टेडी किया अमेरिका से वापस भारत देश में आने के बाद उन्होंने दी मार्ट शुरू क और इन्होंने शुरू किया नाओ तो बिकम रिच यू नीड़ तु थेंक आज बिजनसमें आपको बिजनसमें की तरीके से सोच नहीं चाहिए और इसलिए संद दो जार में इन्होंने अपना पूरा की पूरा फोकॉस प्रेडिंग इन्वेस्मेंट से हटा के इस बिजनस का वेंचर दा उसके ऊपर किया नाम इंहों ने शुरुआत में शुरूरात में जब अपने इस ब्रिसनस बिकम बनना चाहते 2002 में 2 साल के बाद इन्हों ने पहला यानी 2 साल के मेहनत के बाद अतना पहला भ po 52 Hier living Improve insurance और यह दूरोपन किये यह कभी अपने स्टोर अपन करने से लेके दो सोला तर 21 यह दोर ओर जब पूराकी पूरा मार्केट ओन्लाइन हो रहा था डिजिटलाइज हो रहा था फ्लिप काट अमेजन ये सारी कंपनी अपने पैर जमा रहे तब जो है डी मार्ट में अपना जो बिजनस अपने जो एथिक्स ते उसके उपर वह स्ट्रॉंग रहे अड़े रहे और इस डी मार्ट के मौडल को उन्होंने सक् लिहास लिखा गया जब इस कंपनी का आई पी ओ लिस्ट हुआ एने सी बीए सी स्टॉक मार्केट पे जब यह आया दोस्तों तो पहले ही दिन अपने इंवेस्टर को एक सो छे परसंट का रिटन करके दिया यह जब यह पूरा वाक्या हो रहा था मैं वहीं पे था यकीन मान आने की इतनी उंद्र बहुत ही कम मिलती है और मैं अपने आपको नसीब वहला समझता हूं कि यह अपनी इन ही आपको से देख पाया यहां पर करना बहुत ज़्यादा जरूरी है का व यहां पर यहां पर आई प्यों की डीटेल्स के ऊपर मैं बात करता हूं यहां पर इश् मार्च 2017 को उसके बाद लिस्टिंग डेट जो था एकीस मार्च 2017 को यह जो आई पी ओ फ्लोज हुआ उसमें मैक्सिमम बेडिंग जो प्राइस था वह था दो सो निन्यावे यानि तीन सो रुपए और दस तारिक के बाद बिल्कुल ग्यारा दिन के बाद 21 तारिक को जब यह लिस्ट हुआ तब इसका ओपन प्राइस था छेसो रुपए जी हाँ पहले ही दिन अपने लिस्टिंग के पहले ही दिन इसमें अपने इंवेस्टर्स को माला माल कर दिया एक के दो कर दिये एक 200 निन्या में वाला शेर सीधा खुला 600 रुपए पे कहां पे खुला 600 यह होता है 408 परसंक 408 का रेटन इंहों ने एह को डौ साल इक दो सल इसको कम समय में आपको 400 परसंट का रेटन आपको है कम्परि और पिनी बहुत इंसकरन करना करना नौ support तो दू अब क्या करें तो अब मैं net गें के उपर सकती है आप ट्रेडर के ना थे सारे के सारे स्टोर खुद पर्चेस करती है यह लीस प्रॉपर्टी नहीं लेती जिससे इनका कॉस्ट जो है रिडियूस हो रहा है क्योंकि पैसे तो थे इनके पास और रेडी वो ट्रेडर थे इन्वेस्टर थे आपको मैंने बता है सुन्दोजर के पहले बहुत ही सफल थे स बुरा विश्वे इनको जानता था इनकी और एक मास्टरी है इनका जो पर्चेसिंग पावर है वो बहुत चीप पर्चेस करते हैं कोई भी गुड्स को सस्ते में बल्क में पर्चेस करना यह इनकी बहुत ही बड़ी खासियत है जिससे क्या होता है कस्टमर एक्वेशन जादा मदद मलती है तीसरा वालमार्ट का केस्टडी तो अलड़ी किया था मैंने पहले बता दिया आपको वालमार्ट ने बहुत ही उतार चड़ाओ देके तो उनको पता है कि कब क्या करना है क्या नहीं करना क्योंकि पूरा वो सीख क्या है समझ क्या है यहां पे इनको बह principle क्या है कि जितना वो चीब बाइंग करतें हैं वो बेनेफिट अपने customer को pass on करनी के पूरी के पूरी कोशी kalian छोटी सी दुकान के तरीके सी पूरा पैसा खा नहीं जाते वो अपने पैसे को pass on करते हैं अपने customer को जिससे क्या हता है customer इनके लॉयल बन रहे हैं इमानदार कस्टमर बन रहे हैं बार बार आते हैं लगाता रहते हैं एक ही एक कस्टमर पूरे जीवन बर इनके डी मार्ट जाते रहे हैं क्यों क्योंकि वह अपने कस्टमर का फाइदा करवार रहे हैं यहां पर बहुत ही यहां पर मैं आपको पताने कोशिश करूँगा मार्च 2017 की बाचब यह कंपनी आई पी ओ के बाद जब आई थी तो 6,450 करोड का इंका टन ओर हुआ करता था और आज जब मैं यह वीडियो रेकॉर्ड कर रहा हूं तब एक नंबर के अनुसार मार्च 2019 के नंबर के अनुसार 6,400 करोड से यह सीधा इन्हों ने एक जंप किया और 10,480 करोड का लेवल इन्हों ने क्रॉस कर दिया तो 6,500 करोड और सारे 10,000 करोड यह बहुत भी बड़ा डिफरेंस होता है किसी भी कमपनी के लिए सिर्फ और सिर्फ दो साल में जो इस कंपनी ने हासल किया नाव टेक्निकल के मैं यहां पर बात करता हूं इसमें अगर हम टेसमा स्ट्राटेजी अपनाते हैं तो टेसमा स्ट्राटेजी के र बहुत ज्यादा है सभी लोग इसके अंदर कुछ ना कुछ करना चाते हैं अपने जीवन को वहांपे सुखी बनाना चाते है इंवस्मेंन करके ड्रेड करऊंप की तो यहां पडेंट यहां पे पर एक momentum trading यह swing trading बहुत अच्छे से कर सकते हो देखिए याद रखिए वो trader थे तो वो जानते है कि स्क्रिप की moment कैसे होती है कियों होती है किस बात कर निर्बर करते हैं तो भाई साम यह सारी चीज़स जानते हैं यह कच्छा हुआ कोई business नहीं यह पके हुए businessmen है knowledge education experience इनके पास भरपूर है और इसी लिए यह सफल trader आज है पहले थे और आज investor भी है और आज हो businessman भी एक सफल बन चुके हैं यहां पर अगर मैं एक टेक्निकल की बात करूं तो 1500 के लेवल पर एक फ्रेश ब्रेक आउट इस स्क्रिप्ट ने दिखाया अगर अगर हम 11 शताब दीके फिबना की प्रिंसिपल प्रिंसिपल को यहां पर अप्लाई करें तो यहां पर इस कंपनी के दो टार्गेट निकल के आते हैं वह है 1717171717 द फिबनाकी के हिसाब से यहां पर आपको मिलती है देखिए यह के स्टडी में एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने के लिए आपके पास बहुत सारे लर्निंग है सबसे पहले उनके पास पूरा यहां पर नॉलेज था एजूकेशन एक्सपीरियंस था के स्टडी करके आया थे क स्टडी करने के बाद दो साल के बाद पहला स्टोड को या नहीं वह अपनी स्ट्राटेजी को अपलाई करने में जल्दबाजी नहीं करते थे वह पूरा उनका फोकस होता था एक कंप्लीट फांडेशन पे तीसरा इनका था वह अपनी फ्रेंचाइजी या चेन ऐसी अपने नंबर स्टोर्स बढ़ाने में जल्दी नहीं करते थे वह एक छोटे से एक्जामपल के जरिये से एक बड़ा एक एंपायर क्रियेट इन्होंने किया अपनी स्ट्राटेजी को छोटे कैपिटल के साथ टेस्ट कीजिए उसको पूरा की पूरा कैपिटल उसको मत दीजिए त साथ-साथ यह अपने गलतियों को स्विकार करते हैं तुरंत इसके ऊपर उसको करेक्शन करके आगे निकल जाते हैं वह गलतियों को दोराते नहीं तो यह चौता आपके लिए बहुत इंपॉर्डटन लर्निंग पॉइंट है और यही सारी चार चीज़े मैं अपने क्लाइ यदि आप एक सफल ट्रीडर बनना चाहते हैं और यदि आपको मेरे इस एंक्यूब कोर्स में अब तो आपको पास 100% मुनी पैक गैरेंटी भी मिल रहा है तो अगर यह सारे बेनिफिट्स आप चाहते हो 100% मुनी बैक एंक्यूट के अगर आप चाहते हो तो नीचे भी यह के उपर अभी इसनी वक्त कॉल करें एंपोच ही हमारे अधिकारी से के केस तरीके से आप भी पास सकते हो 100% मुनी पैक गैरेंटी इन बाइंक्यूब विद इस चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत बुझेगा वीडियो को लाइप करना मत बुलेगा बहुत ही महनत लगती है दोस्तों बहुत ही पैसे खर्च होता है यह सारे वीडियो बनाने में तो पुरुपा करके कॉमेंट में जो भी आपको इस वीडियो के बारे में हाम से बूलेगा बल्शेवन करना मत बारे में लिग तोटी अगौमें